काल भी क्या बिगाड़े उसका जो भक्त हो महाकाल का। काल हर दुख हर दारिद्र हर कष्ट हर रोग हर har har mahadev.
Har Mahadev guys, welcome back to यात्रा। मैं हूं अभिमन्यु और गाइस इस टाइम मैं हूं देव और देवी के घर deoghar में। अभी मैं हूं deoghar के railway station, JCD railway station पे, जो कि झारखंड का एक डिस्ट्रिक्ट है deoghar. ये baba dham और मेघनाथ धाम से भी फेमस है।
जेसीडी जंक्शन जो कि baba dham का मेन रेलवे स्टेशन है, जहां पर ज़्यादातर ट्रेन आती है। हालांकि यहां पर deoghar भी रेलवे स्टेशन है। deoghar में इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है और देश के कुछ बड़े शहरों जैसे दिल्ली, हैदराबाद, बेंगलुरु, कोलकाता, रांची जैसे शहरों से डायरेक्ट फ्लाइट भी है। रेलवे स्टेशन से बाहर निकलते ही आपको ऑटो रिक्शा या ई रिक्शा शेयरिंग में 20 रुपये पर व्यक्ति में मिल जाएगा। deoghar और बैद्यनाथ रेलवे स्टेशन मंदिर के पास है, जबकि जेसीडी रेलवे स्टेशन 7.5 किलोमीटर दूर। baba dham को बैद्यनाथ धाम के नाम से भी जाना जाता है और मेन मंदिर शहर के बीचों बीच स्थित है, जहां पहुंचने के लिए आपको टावर या baba dham की लोकेशन ऑटो या ई रिक्शा वाले को बताना होगा।
मैं वो भी उस जगह पे जहाँ पर भोलेनाथ जी बसते हैं। अभी हम जाके दर्शन करेंगे और बताते हैं आपको अंदर का सिस्टम क्या होता है।
baba dham के कॉम्प्लेक्स में एंट्री लेने का 4 गेट है, जिसमें से एक गेट है प्राचीन पेड़ा गेट। अब हम इस गली में एंट्री लेंगे। एंट्री लेने के बाद लिटरली इस गली में पेड़ों की खुशबू बहुत अच्छी आती है। हम दर्शन करने के बाद यहाँ से पेड़े पैक करवाएंगे। कॉम्प्लेक्स में एंट्री लेने से पहले हम अपने चप्पल जूते बाहर में जमा करवा देते हैं, जो कि 5 रुपये पेड़ लेता है।
हम लोग मंदिर के कॉम्प्लेक्स में आ चुके हैं और यहाँ पे पूरा बोल बम बोल बम का जयकारा चल रहा है। बोलो बोल बम। गंगा जल आप लाइन गाइस देख सकते हो ऊपर में।
deoghar में शिव जी का अत्यंत पवित्र और भव्य मंदिर स्थित है। हर वर्ष यहाँ sawan के महीने में श्रावण मेला लगता है, जिसमें लाखों श्रद्धालु बोल बम बोलबम का जयकारा लगाते हुए भोलेनाथ के दर्शन करने आते हैं। यह सभी श्रद्धालु सुल्तानगंज से पवित्र गंगा का जल भरकर लगभग 105 किलोमीटर की अत्यंत कठिन पैदल यात्रा करके बाबा को जल चढ़ाने आते हैं। अगर आप गंगा जी में स्नान करके नहीं आए हैं तो आप यहाँ शिव गंगा में भी स्नान कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे कोई सा पूजा करवाना है तो यहाँ पे बहुत सारे पंडित जी बैठे रहते हैं, आप जाके करवा सकते हैं। अब हम जाते हैं श्री बैद्यनाथ बाबा के दर्शन करने।
मेरे भोले
प्रेम भैया है तनी पता नहीं है जाओ कहाँ जा लेना, हमरा नहीं पता चलता ना।
बोलो हम अभी धोबी घाट के सीढ़ी पर चढ़ते हुए भोला बाबा के दर्शन करने के लिए एकदम क्या बोलते हैं, उत्साह से जा रहे हैं और उत्साह से पांव उठा रहे हैं।
हाँ उत्साह से जा रहे हैं।
और आगे हमारे मैडम बीपीएससी जा रही है और हमारे साला साहब आईटीआई वाले जा रहे हैं।
और ये उत्साह जो है ना, आधे घंटे बाद देखना।
यहाँ पे महादेव का एनर्जी हमारे अंदर।
ये हमारे सचिन भाई कुर्ता पैजामा में बहुत ही स्वाभाविक चाल में जा रहे हैं।
काल भी क्या बिगाड़े उसका जो भक्त हो महाकाल का। काल हर, दुख हर, दारिद्र हर, कष्ट हर, रोग हर, har har mahadev. लगना चालू हो गया यहाँ पे। ये देखो गाइस, यहाँ से लाइन वहां जा रही है, वहां से होते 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 गाइस वो देखो पूरा लाइन है।
अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट ले जाना अलाउ है, बट यहाँ चोरी भी बहुत होती है, तो आप अपने रिस्पॉन्स पे ले जाएं।
बोल बम बोल बम बोल बम बोल बम। ओम नमो पार्वती पते, har har mahadev. शंकर भगवान की, शंकर भगवान की, बम बम har har mahadev.
3 घंटे लाइन लगने के बाद बस अब आधे घंटे बचे हैं और हमारे दर्शन हो जाएगा। आप लाइन देख।
3.5 घंटे लाइन में लगने के बाद मेरा नंबर दर्शन करने का आ गया। अंदर भीड़ के कारण रिकॉर्ड करना मुश्किल था, इसलिए आप जब भी वहां पहुंचे तो ज्योतिर्लिंग को जल चढ़ाएं और हाथ से टच करके प्रणाम करने का ट्राई ज़रूर करें।
अपना एक्सपीरियंस बताइए आज का।
बहुत अच्छा लगा है, जल भी बहुत आराम से चढ़ा दिए बाबा भोलेनाथ।
कितना टाइम लगा दर्शन करने में? दर्शन करने में कितना टाइम लगा? 3 घंटा लगा। चलो har har mahadev.
जो शादीशुदा जोड़ी पहली बार baba dham जाते हैं उनको माता पार्वती और शिव जी के बीच में जो गठबंधन होता है baba dham में, वो ज़रूर करवाना चाहिए। ये जो बंधन है ये शिव जी और माता पार्वती के पंचशूल से बंधा होता है। दर्शन करते समय मैं तो महादेव के ज्योतिर्लिंग पे बिल्कुल लेट गया था और उसके बाद यहाँ पे जितनी भी मंदिरें हैं मैंने सब में दर्शन किए और आखिरी में हमने नंदी जी के दर्शन किए। इससे हमारा दर्शन संपूर्ण हुआ।
हम लोगों का दर्शन हो चुका है। अब यहाँ का सब कुछ आपको टूर करवा दिया। अब यहाँ का फूड आपको चख के बताते हैं।